So LCD, LED and OLED के बारे में जानने से पहले थोड़ा basics देख लेते हैं कि screen पे image form कैसे होता है ये आपका normal से screen जो 1000 pixels को मिला के बनता है जैसे कि एक full HD screen में horizontally 1920 pixels और vertically 1080 pixels होते हैं इस एक छोटे से pixel के अंदर 3 base color होते हैं red, green और blue जिनके different combination से कोई भी color formation हो जाती है और अपना picture बन जाता है मतलब जितना ज़्यादा pixel उतना sharp और clear image Now let's get back into the LCD screen Basically इसमें दो main parts है Screen जिसमें image form होता है जो अभी हमने देखा और उसके पीछे एक backlight होता है जिसकी वजह से हमें screen दिखाई देता है ठिक उसी तरह जैसे doctors x-ray को देखने के लिए उसको light के आगे रखते हैं पर इसमें दिक्कत ही है कि individuals light को control किया नहीं जा सकता इसलिए जिस जगा black color है उसके पीछे से भी lights आती रहती है उसी वजह से black color थोड़ा grace नज़र आता है तो अगर हम यह CCFL backlight अटाकर उसी जगा LEDs लगातें तो black color की पीछे की lights को थोड़ा dim किया जा सकता है ताकि वो थोड़ा और black दिखे तो LCD और LED TVs में difference सिर्फ backlight का है दोनों ही LCD screen है पर एक में CCFL backlight और दूसरे में LED backlight है इसलिए उसे LED TV बोल दिया जाता है next OLED इसमें backlight की concept को ही पूरी तरह से निकाल कर दोनों को combine कर दिया जाता है simple language में हर एक pixel के लिए अपना separate LED होता है तो इसमें जहां black color होता है उस जगह के pixel को पूरी तरह से बंद किया जा सकता है और इसी वजह से वो true black नजर आता है जो कि screen को high contrast provide करता है पर manufacturing cost high होने के कारण अभी के लिए OLED की price थोड़ा upper range पे है but it will definitely come down in the future that's it for this video if you like this one do subscribe to the channel thank you